नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। 2022 का साल आपका इन्वेस्टमेंट के तौर पर कैसा रहा वो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया और 2023 से आप इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट करने वाले हैं तो इस वीडियो को एक बार ध्यान से ज़रूर देखें, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, वो भी बहुत ही कम समय के अंदर। 2023 के अंदर हमारा जो साल था वो बहुत ही एवरेज था। ऐसा कोई भी इंडेक्स नहीं था जिसने बहुत ही शानदार परफॉर्म किया हो, एक को छोड़कर। वो मैं आपको आगे बताऊंगा और आपको आसानी से पता भी चल जाएगा। यहाँ पर हमने टाइम पीरियड लिया है फर्स्ट जनवरी से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का। यहाँ पर हमने कैटेगरी वाइज डिवाइड किया है Large cap, mid cap और Small cap को। यहाँ पर हमने चौथा एक इंडेक्स भी शामिल किया है, वो है Micro cap. Micro cap के अंदर 250 स्टॉक्स आते हैं, जिसका निफ्टी कोड है NIFTY MICROCAP 250 index. Large cap को अगर हम फर्दर डिवाइड करते हैं तो इसमें हमें चार इंडेक्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि Nifty 50, Nifty next 50, Nifty 100 और NIFTY 200। Mid cap को अगर हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर हमें तीन इंडेक्स देखने को मिलते हैं, जो कि है Nifty mid cap 50, Nifty mid cap 100 और Nifty mid cap 150। Small cap को भी अगर हम फर्दर डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर हमें तीन इंडेक्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि Nifty small cap 50, Nifty small cap 100 और Small cap 250। और Small cap के बाद आता है Micro cap. Micro cap को भी यहाँ पर मैंने इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि इसका डेटा जानना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ये डेटा देख के आप शॉक्ड हो जाओगे। यहाँ पर हम इंडेक्स में सबसे ख़राब परफॉर्मेंस देने वाले से लेकर सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाले इंडेक्सेस को एक लाइन में रख दिया है। उसके सामने यहाँ पर हर एक इंडेक्स ने कैसा रिटर्न दिया है वो भी आप यहाँ पर बार चार्ट के तौर पर देख सकते हैं। सबसे ख़राब परफॉर्म करने वाला जो इंडेक्स है वो है निफ्टी स्मॉल कैप 50, जिसने minus seventeen point three one percent का रिटर्न दिया है। मतलब इसने हमारे पैसों को कमी कर दिया है। स्मॉल कैप 100 ने minus twelve point three seven percent का रिटर्न दिया है, इसने भी हमारे पैसों को कम किया है एक साल के अंदर। स्मॉल कैप 250 ने भी minus two point three eight percent का रिटर्न दिया है, इसने भी हमारे पैसों को कम ही किया है। अब आते हैं पॉजिटिव, जो कि है NIFTY NEXT 50, जिसने मात्र 0.69% का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही नेग्लिजिबल है। निफ्टी मिड कैप 150 ने 3.11% का रिटर्न दिया है। Nifty 100 ने 4.46% का रिटर्न दिया है। NIFTY 200 ने 4.51% का रिटर्न दिया है। निफ्टी मिड कैप 100 ने 4.56% का रिटर्न दिया है। nifty 50 ने 5.18% का रिटर्न दिया है, जो कि एक एफडी के बराबर भी नहीं है। इसलिए मैं आपको स्टार्टिंग में कहा था कि हमारा जो मार्केट का परफॉर्मेंस है वो nifty 50 के बेस के ऊपर ही देखा जाता है। nifty 50 ने एफडी के बराबर भी परफॉर्म नहीं किया है।
NIFTY MIDCAP 50 ने 5.35% का रिटर्न दिया है, जबकि हमारा नया शामिल किया गया माइक्रो कैप 250 इंडेक्स ने 10% का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही शानदार है। अभी के समय में माइक्रो कैप 250 के बारे में कोई भी बात नहीं कर रहा है, लेकिन आने वाले समय में आप देखोगे कि सब लोग माइक्रो कैप 250 के बारे में ज़रूर बात करेंगे, क्योंकि 2021 का अगर हम डेटा देखें तो उस समय जो स्मॉल कैप थे और मिड कैप थे उसने बहुत ही ज़्यादा शानदार रिटर्न्स दिए थे। स्मॉल कैप ने उस समय तो 100% का रिटर्न दिया था मात्र एक साल के अंदर, मतलब हमारे पैसे एक साल के अंदर ही डबल हो गए थे। उस समय माइक्रो कैप 250 ने भी बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया था और अभी ऐसे माहौल के अंदर भी माइक्रो कैप 250 बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रहा है। तो समझ लो मार्केट अगर फ्यूचर में अच्छे तरीके से परफॉर्म करता है तो यहाँ पर हमारा जो मिड कैप और स्मॉल कैप सेगमेंट है वो बहुत ही शानदार परफॉर्म करने वाला है। ये डेटा देखकर हमें ये समझ में आता है कि लार्ज कैप ने अभी तक ठीक ठाक परफॉर्म किया है, जबकि मिड कैप और स्मॉल कैप ने अभी तक परफॉर्म ही नहीं किया है। जब भी मार्केट कंडीशन बहुत ही अच्छी होती है उस समय स्मॉल कैप और मिड कैप का कंट्रीब्यूशन बहुत ही अच्छा होता है। ये एवरेज मार्केट के अंदर लार्ज कैप ने ठीक ठाक परफॉर्म किया है, लेकिन अगर समझ लो कि मार्केट जब बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देने वाला होगा उस समय मिड कैप और स्मॉल कैप तो आपके पोर्टफोलियो को कहाँ से कहाँ लेके जाएगा। यहाँ पर मैंने माइक्रो कैप को भी इसलिए शामिल किया है ताकि आपको भी माइक्रो कैप के अंदर कौन से कौन से स्टॉक्स हैं उसको भी एक बार ध्यान में देना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर के स्टॉक्स ही बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इसके कारण ही माइक्रो कैप का जो पूरा इंडेक्स है वो शानदार परफॉर्म कर रहा है। अगर आपने अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप अपना इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक एक्सपीरियंस्ड रिलेशनशिप मैनेजर अपॉइंट किया जाएगा जो आपकी इन्वेस्टमेंट जर्नी में आपको अच्छी तरीके से हेल्प करेगा। म्यूचुअल फंड्स के अलावा यहाँ पर आपको insurance, FD, pre IPO, PMS और डिबेंचर्स जैसे भी अलग-अलग प्रोडक्ट्स में भी एक्सपोजर मिलता है। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.